हाय, आज मैं आपको हमारे अंडर कंस्ट्रक्शन animal hospital का टूर दूंगा। वो अंडर कंस्ट्रक्शन animal hospital जहां पे खुलने से पहले ही बड़े सारे एनिमल्स अंडर ट्रीटमेंट हैं। ये जो सारे गाय बैल बछड़े आपको यहाँ पे दिख रहे हैं, इनको लग रही थी सड़क पे चोट है और बरसात में हो जाती इनकी हालत ख़राब, तो इनको हमने पहले ही अपने cow shed में भर लिया। अभी हमारे यहाँ बिजली का मीटर तक नहीं लगा, सब कुछ चल रहा है उस बड़े से जनरेटर से। और cow shed में तो जितने इस समय ट्रीटमेंट और सफाई के लिए लोग हैं, उतने ही लोग कंस्ट्रक्शन में भी साथ साथ लगे हैं। ये हमारा थोड़ा प्रॉपर रैंप होगा ताकि ये गाय बैल उतर के आसानी से कुछ समय धूप में व्यतीत कर पाएँ। बाबा रहे, यहाँ तो बड़े सारे लोग हैं। ये जो है हमने cow shed बनाया बड़ा सिस्टमेटिक। हमारे दोनों साइड जो है खुरलियाँ हैं खाने की, पानी की। पानी इसमें रहेगा 24 घंटे। साथ ही साथ हर खुरली में एक ड्रेन है ताकि हमें साफ सफाई करने में आसानी हो। साथ ही साथ सारी जो ड्रेन्स हैं क्लोज ड्रेन्स हैं ताकि इन्फेक्शन मिनिमम फैले। सा उसके बाद आप देखोगे कि जो फर्श है ना, ये है तो नॉन स्लिपरी पर फिर भी पक्का है, जो कि इनके लिए कंफर्टेबल नहीं रहता। पक्का हमें इसलिए रखना पड़ता है क्योंकि यहाँ पे बीमार गाय बैल होते हैं तो उन्हें हमें फर्श को बारी बारी धोना पड़ता है। तो इसलिए हमने यहाँ पे रखे हैं मैट्स जो हमने खास ये मंगाए हैं दिल्ली से, ताकि इनके घुटनों में कहीं पे चोट ना लगे। ये जो सब है यहाँ पे स्टेनलेस स्टील की जाली लग रही है ताकि मच्छर मक्खी अंदर ना आ पाएँ, लेकिन जो फ्लो है पूरा रहे। ये हमारे चार, आप कह सकते हो ये वो हैं हमारे आईसीयू कह सकते हो, जैसे कि कोई प्रेग्नेंट गाय आती है, कोई अग्रेसिव बैल आ जाता है, कोई खच्चर आ जाता है जिसको बाकियों से अलग रखना है, तो ये उनके लिए हमारे बनेंगे प्राइवेट रूम्स। फिर हमारे अस्पताल में भी अब बस थोड़ा सा काम अंदर का बचा है। बाय the way, ये जो सारा हो रहा है ना, ये सब हम लगा रहे हैं शहतूत, तो बड़े सारे शहतूत के पेड़, बड़ी सारी हाथी घास, ताकि जब हरे घास की हमारे पास साल में कमी हो तो हम इसका इस्तेमाल कर सकें। ये हमारा बन रहा है सड़क, तो यही सड़क आके यहाँ पे पार्किंग की तरह फैल जाएगी, साथ ही में इसके बिजली की तार डल जाएगी जैसे ही हमारा मीटर डलता है। और ये अब हमारा मेन अस्पताल। तो ये जो है हमारा है OPD एरिया। भाई जो लोग अपने प्राइवेट पशु लाएंगे उनका इलाज यहाँ पे होगा। उस साइड जाएंगी गाय और इस साइड आएंगे डॉग्स। यहाँ पे अभी एल्यूमिनियम का एक दरवाज़ा लगना है और ये हमारा होगा सारा रेस्क्यू एरिया। तो ये ट्रीटमेंट रूम, ये सर्जरी का prep रूम, ये operation theatre, ये हमारा एडमिन ऑफिस जहाँ पे ज्योति बैठेगी, मैं बैठूंगा, विक्की बैठेगा। ये हमारी रहेगी लैब। फिर हमारे यहाँ kennels के बड़े सारे विंग हैं, पर मैं आपको वो दिखाने से पहले दिखाता हूँ हमारा यूटिलिटी एरिया। तो भाई सब कुछ, जैसे वो रही kitchen हमारी, फिर उसके बाद यहाँ पे laundry है, storage है, एंड then सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारा एक आइसोलेशन वाला रूम जो बाकी अस्पताल से कनेक्टेड नहीं है, इसका रास्ता सिर्फ बाहर से है। तो कोई भी जो इन्फेक्शन वाला डॉग आता है जैसे पार्वो या डिस्टेम्पर, वो जो है अलग से रहेगा। फिर ये हैं हमारे kennels का विंग नंबर वन, ये हमारे रेस्क्यूज रहेंगे। तो ये उनका सबका अंदर का बेडरूम है। अब आप देखोगे इसको हमने कवर किया है प्लेक्सी ग्लास से, तो ये अस्पताल के अंदर है लेकिन फिर भी इसके अंदर एक अलग कमरा बना रखा है हमने, क्योंकि यहाँ पे हम सर्दियों में लगाएंगे हीटर ताकि ये लोग गर्म रह सकें। इनका बाहर वाला एरिया भी है, वो मैं आपको बाद में दिखाता हूँ। पहले मैं आपको दिखाता हूँ हमारे जो kennels का विंग नंबर टू है और साथ में सर्जरी kennels. तो विंग नंबर टू अगेन बना वैसे ही है, अंदर है बेडरूम, बाहर है बैल्कनीज, ये उनका प्ले एरिया, तो यहाँ पे चेन लिंक लगनी है। ये हमारा एक और operation theatre, यहाँ पे सिर्फ sterlizations होंगी। तो ये भी अगेन बाकी अस्पताल से जुड़ा तो हुआ है पर फिर भी काफ़ी सेपरेट है, ताकि जो सर्जरी वाले डॉग्स हैं यानी कि स्पे एंड न्यूटर वाले, उनको इन्फेक्शन का खतरा कम से कम रहे। अगेन ये उसी तरह के kennels बने हैं, अंदर बेडरूम, उस साइड बैल्कनी, पर इनके लिए कोई प्लेग्राउंड नहीं है क्योंकि उन्होंने आना है और चार पाँच दिन में हील होके चले जाना है। ये पूरा अस्पताल थोड़ा भूल भुलैया की तरह बना है, तो हो सकता है मैं अपने कुछ स्टेप्स जो है रिट्रेस करूं। जैसे कि अगेन हम आ गए कैनल के विंग नंबर, आप गेस कर सकते हैं विंग नंबर टू। फिर मैं आपको दिखाता हूं हमारा जो सारा काव एरिया है। अब काव एरिया का अगेन ये जो हमारा करंट क्लिनिक जो सेटअप है उसमें आपने देखा होगा कि हम गाय को ऐसे ही बाहर खुले में लटाते हैं और जब मौसम ख़राब होता है हमारे लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। तो हमने बनाया है एक प्रॉपर operation theatre. उससे पहले गाय का OPD, यहाँ पे अगेन कैटल क्रश लगेंगे जो अस्पताल में भी बन रहे हैं, काव शेड में भी बन रहे हैं, वो मैं आपको दिखा दूंगा। या विक्की तुम बी रोल लगा देना। ये है हमारा गाय का operation theatre. पहले तो सिंपल रहेगा, यहाँ पे जस्ट मैट्स होंगे जिसमें हम गाय को लिटाएंगे, सर्जरी करेंगे, एक इंडोर कैटल क्रश रहेगा। जब हमारे पास अत्यंत पैसा आएगा तो एक हाइड्रोलिक टेबल रहेगी, जैसे आपने देखा होगा डेंटिस्ट वगैरह के पास होती है एक बढ़िया सी टेबल, लाइक वो पैर से ऊपर हो जाती है। ये हमारा रहेगा एक्सरे और अल्ट्रासाउंड वाला रूम, एंड uh, पर वो भी अभी तो ये फ़िलहाल बंद रहेगा, जब हमारे पास पैसे होंगे तब हम एक्सरे और अल्ट्रासाउंड लगाएंगे। एंड या उम्मीद तो यही है कि ज़्यादा रेस्क्यूज़ करेंगे, ज़्यादा रिकवरी होगी और फिर ज़्यादा रिलीजेस।